नमस्कार, मैं RABINDRA CHAUHAN खास कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। मध्य प्रदेश की राजनीतिक घटनाक्रम ने एक बार फिर देश का राजनीतिक माहौल गर्म कर दिया है। कांग्रेस के बड़े नेता और पूर्व पार्टी महासचिव ज्योतिरादित्य सिंधिया के भाजपा में शामिल होते ही मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी की सरकार संकट में पड़ गई है। कांग्रेस पार्टी से नेताओं का पलायन का आखिर क्या कारण है? क्या नेतृत्व से नाराजगी ही है मुख्य वजह, या सत्ता से दूर रहना विपक्षी नेताओं को नागवार गुजर रहा है? कांग्रेस की अपनी नीतियां जनता को लुभाने में लगातार असफल हो रही है, तो क्या कांग्रेस को अपनी नीतियों पर भी मंथन की जरूरत है? इस पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता RAMANJHA, भाजपा प्रवक्ता PRAMOD SWAMI. कार्यक्रम में आपका स्वागत है। सबसे पहले कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता RAMANJHA जी से जानना चाहेंगे। RAMANJHA जी, एक के बाद एक पार्टी के नेताओं का पलायन जारी है, ज्योतिरादित्य सिंधिया का जाना आपकी पार्टी के लिए कितना बड़ा झटका है?
ज्योतिरादित्य सिंधिया में हम ये बात तो सही है कि कांग्रेस के लिए वो एक पुराने कार्यकर्ता थे और तकरीबन 2002 से वो सांसद भी रहे हैं, केंद्र में <clears throat> मंत्री भी थे मनमोहन सिंह जी की सरकार में। तो उनका पार्टी छोड़ के जाना दुखद है, लेकिन यह भी सही है कि लोकतंत्र में आप किसी को जोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते हैं।
जी।
उनकी अपनी विचारधारा है, इतने दिन तक उनका कांग्रेस की आइडियोलॉजी के साथ उनके पिता भी जुड़े हुए थे, वो भी जुड़े थे। अब उनको लगा होगा कि शायद हमको ये आइडियोलॉजी बदलना चाहते थे, उन्होंने लिखा भी है, तो अपने आइडियोलॉजी बदल के कहीं और जा रहे हैं, या ये मैं कहूँ ये सत्ता स्वार्थ में है, क्योंकि कांग्रेस से यह कहना कि उन्हें कांग्रेस से कुछ नहीं मिला या कांग्रेस छोड़ के जा रहे हैं, ये गलत होगा, क्योंकि पिता के मृत्यु के बाद उन्हें उस विधानसभा लोकसभा क्षेत्र से टिकट दी गई, सांसद रहे, मंत्री बने। लेकिन पिछले आप देखेंगे 2000, अ, जब राज्यसभा, अ, विधानसभा का चुनाव हुआ था मध्य प्रदेश में, उसके बाद से ही ये खींचातानी शुरू हुआ था कि वो चाहते थे कि वहाँ के मुख्यमंत्री बने, लेकिन अधिकतर विधायक कमलनाथ जी के पक्ष में था, तो कमलनाथ जी के पक्ष में विधायक के होने के नाते उन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया और इनकी आकांक्षा ज़्यादा थी, तो हो सकता है कि आप अपनी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए भाजपा में गए हों, और भाजपा भी इस तरह से जो कांग्रेस के या दूसरे दल के नेता है जिनकी आकांक्षा या कुछ कमजोरी है तो उसकी फायदा उठाती है।
जी।
तो मैं यही कहूँगा इनका जाना दुखद तो है, लेकिन मैं माधवराव सिंधिया के इस निर्णय से भी दुखी हूँ। उन्होंने कहा कि मैं कांग्रेस होते हुए दुखी हूँ। सही है, हो सकता है कहीं ना कहीं उनका कुछ निजी स्वार्थ रहा है इसलिए वो छोड़ के जा रहे हैं, और मुझे अभी भी नहीं लगता कि वो, मुझे अभी भी नहीं लगता कि उनका विचार आज
जी, कांग्रेस पार्टी ने जी ज्योतिरादित्य सिंधिया को वो सब कुछ दिया जो कांग्रेस पार्टी दे सकती थी, उनकी महत्वाकांक्षा थी, इसलिए वो अपने स्वार्थ के लिए गए हैं, ऐसा कहना है।
हम्म, हम्म।
भाजपा प्रवक्ता PRAMOD SWAMI जी से जानना चाहेंगे। प्रमोद जी, आप काफ़ी खुश होंगे क्योंकि आप विपक्ष को लगातार तोड़े जा रहे हैं, अब इसमें क्या भूमिका थी आपकी?
नहीं, इसमें हमने, हमने कोई तोड़फोड़ नहीं की। वो स्वयं उन्होंने इस्तीफा दिया और उस इस्तीफा देते वक्त उन्होंने दो लाइनें कही थी उसूलों पे जहाँ आँच आए टकराना ज़रूरी है, जो जिंदा हो तो फिर जिंदा नज़र आना ज़रूरी है। ये कुछ दिनों से वहाँ असहजता महसूस कर रहे थे, क्योंकि इन्होंने अभी कुछ दिन पहले ही एक रैली में भी इस बात का उल्लेख किया कि हमने जो अपने घोषणा पत्र में जो कृषकों के जो ऋण माफ़ करने के जो वादे किए थे, वो वादे हमारी सरकार जो है पूरा नहीं कर पा रही है। तो अगर हमारी सरकार कृषकों के ऋण माफ़ करने के वादे को अगर पूरा नहीं करेगी तो मैं किसानों के साथ मैं भी सड़कों पर उतर कर करके सरकार के विरोध में किसानों के साथ में मैं संघर्ष करूंगा। तो जब पत्रकार ने, एक पत्रकार ने कमलनाथ जी से पूछा, जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री है, कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने ये कहा है कि वो सड़कों पर उतरेंगे, तो उन्होंने बड़ी लापरवाही से उत्तर दिया कि हाँ उतरते हैं तो उतर जाएं। तो वहीं से ये पटकथा आरंभ हो गई और उसके बाद में आप देखिए कि मुख्यमंत्री के दावेदार ज्योतिरादित्य सिंधिया भी थे और कमलनाथ जी भी थे। अभी मेरे मित्र RAMANJHA जी ने कहा कि ज़्यादातर एमएलए जो हैं वो कमलनाथ जी के साथ थे, इसलिए कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बने। लेकिन मेरा, मेरी जहाँ तक जानकारी है या मेरा जो एक अनुभव है, क्योंकि मैं भी कांग्रेस में रहा हूँ, तो कांग्रेस में एमएलए जो हैं वो किसके साथ ज़्यादा है ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। कांग्रेस में महत्वपूर्ण ये है कि 10 जनपद किसके साथ है, क्योंकि इस बात से RAMANJHA, रमन जी भी इस बात से सहमत होंगे कि एक समय में जब आ, ASSAM के मुख्यमंत्री तरुण गोगोई जी के विरुद्ध में जब HIMANTA BISWA SARMA जी ने आ, आ, उनसे सहमत नहीं थे, तो उस समय में HIMANTA BISWA SARMA जी के पक्ष में भी 55 विधायकों ने साइन करके दिया था, लेकिन हाईकमान ने 55 विधायकों के साइन के बाद में भी तरुण गोगोई जी को नहीं हटाया। और जब HIMANTA BISWA SARMA जी राहुल जी से मिले इस मुद्दे पर, तो राहुल जी ने कहा कि सो what, अगर 55 आपके पास भी है तो क्या हुआ, मतलब हाँ, माने नेतृत्व वहां उसी को मिलेगा जिसको 10 जनपद चाहेगा, जिसको 10 जनपद जाएगा उसी को नेतृत्व मिलेगा।
हाँ, तो नेतृत्व लेकर सीधे सीधे जो नेतृत्व को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। रमन जी, नेतृत्व को लेकर आज भी सवाल खड़े हो रहे हैं। आपने कहा कि आ, उनकी अभिलाषा थी, महत्वाकांक्षाएं थी, अपने स्वार्थ के लिए वो गए हैं, उनको सब कुछ दिया गया, लेकिन जिस तरह से वो पिछले दिनों कुछ वहाँ के मुद्दे को लेकर वो सक्रिय रहे हैं, चाहे BJP के पक्ष में उन्होंने कुछ बातें कही हैं धारा 370 को लेकर या फिर सीएए कानून को लेकर, एक तरह से उनकी एक अलग राय रही है। वो कुछ मुद्दे रखना चाहते थे, अपनी बात रखना चाहते थे, लेकिन पार्टी आलाकमान सुनने को तैयार नहीं।
नहीं देखिए, पार्टी नहीं, ऐसी बात नहीं है कि आला कमान <clears throat> वो RAHUL GANDHI के बहुत करीबी थे और गांधी परिवार के भी करीबी थे। ऐसा नहीं है कि वो करीबी नहीं थे। उन्हें पिछले लोकसभा चुनाव में PRIYANKA GANDHI के साथ बराबर अधिकार दिया गया था, उन्हें दायित्व दिया गया था। वे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रभारी भी थे लोकसभा चुनाव में, <clears throat> तो उनको तो PRIYANKA GANDHI के बराबर एक समांतर भाव अधिकार दिया गया था। वहाँ चुनाव पर्यवेक्षक के रूप में जनरल सेक्रेटरी थे एआईसीसी में।
लेकिन क्या है कि जब लोगों की यही देखते हैं कि आज पंद्रह महीना, आज हम तकरीबन मध्य प्रदेश में पंद्रह साल बाद BJP हारी थी और वहाँ कांग्रेस की सरकार आई, पंद्रह महीना बीत गए, तकरीबन अठारह महीना वहाँ बीता है।
जी।
इस परिस्थिति में उन्हें लगा होगा कि उन्हें जल्दी से जल्दी मुख्यमंत्री का पद चाहिए। तो ऐसी परिस्थिति में हमें देखना पड़ता है कि आज उनके साथ उन्नीस विधायक, उन्होंने कहा कि या बाईस विधायक है, कल को फिर तीस से चालीस विधायक किसी नेता के साथ चला जाएगा और वो कहेगा कि हमारे नेता को मुख्यमंत्री बना दीजिए नहीं तो हम चले जाएंगे। तो इस तरह की नीति पार्टी को एक लंबे दिन तक आप नहीं चला सकते ये परंपरा को। तो इसलिए पार्टी के हाईकमान को बहुत कुछ सोच के समझ के काम निर्णय लेना पड़ता है।
जी।
उन्होंने कहा कि अभी बहुत अच्छी बात कही उन्होंने, हमारे स्वामी जी कह रहे थे कि हाँ, RAHUL GANDHI ने कहा सो what, जब HIMANTA BISWA SARMA तिरपन विधायक का सिग्नेचर लेके गए थे। लेकिन ये भी सही है कि वही तिरपन विधायक जब आ, होटल अशोक ब्रह्मपुत्रा में केंद्रीय पर्यवेक्षक आए थे और उन्होंने एक एक करके बात ली थी, तो उन्होंने क्या कहा था भीतर के बात तो ये भी नहीं जानते और हम भी नहीं जानते कि क्या हुआ था और क्या नहीं था। तो उस समय किसी हर पार्टी का अपना एक नीति नियम है। इनके पार्टी में भी ऐसा ही है कि आज जो खट्टर साहब हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं वो कहाँ थे और कहाँ से उनको लाके बना दिया गया।
जी।
फडणवीस महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनेंगे कोई सोचा भी नहीं था, उनको लाके बनाया गया। तो हर पार्टी का अपनी एक नीति होती है, अपनी नीति से चल रहा है। लेकिन JYOTIRADITYA SCINDIA का मैं यही कहूँगा कि उनके पेशेंस रखना चाहिए था अभी, क्योंकि कांग्रेस ने उन्हें बहुत कुछ दिया और ये पंद्रह महीना ही हुआ था, अभी और भी समय था।
जी। तो पूरा मिलाकर ये कहना है आपका कि जी।
तो ये उनका, हाँ, उनको पेशेंस रखना चाहिए था, उनको धैर्य रखना चाहिए था। जरूर एक ही पार्टी, देखिए बड़ी पार्टी है, बहुत सारे लोग हैं, अगर कुछ ही लोगों को महत्वपूर्ण पद दिया दिया जाता रहा तो और लोग निकल के चले जाएंगे पार्टी से।
हम्म।
तो ये जो पावर है वो सर्कुलेट होते आता है।
जी, तो इसका मतलब ये आप कहना चाहते हैं कि जो सत्ता है उससे वो काफ़ी दिनों तक दूर रहे और यही वजह है।
हाँ हाँ, यही यही वजह है कि उन्हें लगा कि सत्ता के साथ रहना चाहिए और वो चले गए।
जी, नेतृत्व नेतृत्व से नाराजगी जो है वो, वो खास बात नहीं है।
और उन्होंने कहा कि मैं जनता के काम करने के सड़क पर उतरूंगा। तो आप जनता के काम करने के लिए अगर सड़क पर उतरना चाहते हैं, आपको लगता है कि आपके द्वारा आप जिस सरकार के लिए में हैं, सरकार के अंदर रह के भी सरकार की विरोधिता किया जा सकता है, मैं नहीं कहता नहीं किया जा सकता है, और उन्होंने किया भी है। आपको जनता के पास जाना चाहिए था, आपको सड़क पर जनता का साथ दीजिए। एक पॉलिटिशियन का काम क्या है?
जी। जी।
अगर आपको लगता है कि आपकी सरकार जनता को द्वारा किए गए वादा का पूरा नहीं कर रही है तो आप जनता का साथ दीजिए, लेकिन यह नहीं है कि आप अपने विचारधारा को बदल के कहीं और चले जाएं। आज पद के लालच में अभी उनको राज्यसभा का टिकट आ, मिल रहा है BJP से, केंद्र में मंत्री बनने का ऑफर मिला हुआ है उनको, तो मैं यही कहूँगा कि उनके पास सत्ता का लालच था, मंत्री थे, अब बहुत दिन से मंत्री थे।
जी। प्रमोद जी, प्रमोद जी, क्योंकि कांग्रेस पार्टी सत्ता में नहीं है, अब केंद्र में भी और अब राज्य में भी उसके पास संकट गहराते जा रहे हैं कांग्रेस पार्टी की, तो जो काम JYOTIRADITYA SCINDIA ने किया है वो सत्ता के लालच में किया है और अब वो पार्टी आपकी पार्टी का हिस्सा है, आप भी क्या इस बात का समर्थन करते हैं?
देखिए, सत्ता का लालच मैं इसको नहीं कहूँगा, क्योंकि JYOTIRADITYA SCINDIA की जो मध्य प्रदेश में जो इमेज है वो काफ़ी नीट एंड क्लीन इमेज है और उस उन, उन कुछ मुद्दों पर उन्होंने अपनी जो राय है, जैसे कि कृषकों के मुद्दों पर उन्होंने अपनी राय स्पष्ट रखी, उसी तरह का के ऊपर भी उन्होंने अपनी राय स्पष्ट रखी और पार्टी लाइन से हट करके उन्होंने का का समर्थन किया। उसी तरह उन्होंने देखिए आर्टिकल 370 को जब स्क्रैप किया गया था उस समय भी उन्होंने कहा कि नहीं ये राष्ट्रहित में है। तो उनका अपना एक नजरिया है।
लेकिन ये सब कुछ उन्होंने किया है जब जब वहाँ मध्य प्रदेश की सरकार बनी है कमलनाथ के नेतृत्व में। कमलनाथ के नेतृत्व में सरकार बनने के साथ ही उन्होंने अपनी नाराजगी जतानी शुरू कर दी थी। उसके बाद से ही वो एक अलग धारा में चलने लगे थे।
नहीं देखिए,
इससे पहले वो भाजपा की तरफ नहीं मुड़े और इस तरह का कोई मूव का उन्होंने समर्थन नहीं किया।
नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ आपको कि कमलनाथ जो वहाँ जो कांग्रेस की सरकार जो बनी है वो सिर्फ कमलनाथ जी की वजह से नहीं बनी। कमलनाथ जी और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सिंधिया जी ने वहाँ जो परिश्रम किया, जो मेहनत की, और ज्योतिरादित्य सिंधिया वहाँ कांग्रेस का युवा फेस थे और जो युवा जो अट्रैक्ट होकर करके कांग्रेस की तरफ आए और जिन्होंने मध्य प्रदेश पे कांग्रेस को वोट दिया, उसमें ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। तो ठीक है, आज कांग्रेस पार्टी को कांग्रेस पार्टी ने उनकी उस भूमिका की कदर नहीं की और उनको उनको उन, उनका जो स्वाभिमान था, उनके स्वाभिमान पे जब आप बार-बार किसी व्यक्ति के स्वाभिमान पर अगर बार-बार आप चोट करेंगे तो फिर वो तो निर्णय लेगा ही। तो उन्होंने कहा कि मेरे जो अंचल के जो विकास के लिए जो काम हो रहे हैं वो मैं नहीं कर पा रहा हूँ, मेरी कोई सुना सुनवाई नहीं हो रही है, मेरे जो समर्थक है उनका जो काम है वो ये सरकार कर नहीं रही है। तो वहाँ दिग्विजय सिंह और कमलनाथ जी ने एक जुगलबंदी कर रखी थी और वो लोग नहीं चाहते थे कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसा एक युवा जो नेतृत्व जो है वो उभर कर उभर करके आए, क्योंकि वहाँ राजनीति में दिग्विजय सिंह के भी पुत्र सक्रिय है, वहाँ कमलनाथ जी के भी पुत्र सक्रिय है।
जी
अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया का कद अगर ज़्यादा बढ़ता है तो भविष्य में इनके पुत्रों के लिए वहाँ राजनीति में स्थान नहीं रहेगा। और दूसरी बात सिर्फ आप आ, हाँ
जी प्रमोद जी, प्रमोद जी थोड़े समय के लिए आपको रोकना चाहेंगे। हमारे साथ जुड़ चुके हैं त्रिपुरा प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और कांग्रेस नेता प्रद्युत किशोर देव बर्मन। आपका स्वागत है प्रद्युत जी हमारे कार्यक्रम में। आपसे जानना चाहते हैं कि जो घटनाक्रम मध्य प्रदेश में देखने को मिली है, आज भाजपा में शामिल होते हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि राजनीति जन सेवा का माध्यम होना चाहिए। आप इस बात का समर्थन करते हैं?
राजनीति जन सेवा का समर, आ, का सेवा के लिए होना चाहिए, मैं इस बात का समर्थन करता हूँ। और मैं और एक बात से वाकिफ हूँ कि वो अपने राज्य में अपने जो क्षेत्र है उसके लिए सेवा करने की चेष्टा कर रहे थे।
ये उनका व्यू होगा कि उनको लगता है कि सिर्फ BJP में जाके ही वो सेवा कर सकते हैं। जहां तक मुझे लगता है कि अगर वो अपने ही, जैसे उनके पिता ने खुद का पार्टी स्टार्ट किया था, वही करते तो ज्यादा अच्छा रहता, लेकिन ये उनका विचार है, व्यू है, और मैं उस उसमें कुछ टिप्पणी करना नहीं चाहूंगा।
जी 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 प्रद्युत जी जी
लेकिन एक बात सही है, एक
मैं एक, एक सवाल मैं उनसे
जी जी
बात सही है कि कांग्रेस में वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड रहे हैं और उन्होंने बहुत चेष्टा की थी कि जो उनके अंदर जो पीड़ा है, जो उनके अंदर जो फ्रस्ट्रेशन है, वो हाई कमांड एड्रेस करे, लेकिन हाई कमांड ने उस बात को एड्रेस नहीं किया।
जी प्रद्युत जी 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 हमारे पैनलिस्ट हैं भाजपा प्रवक्ता PRAMOD SWAMI जी, वो आपसे कुछ पूछना चाहते हैं।
प्रद्युत जी, एक सवाल, एक सवाल।
जी जल्द से पूछ लीजिए।
हाँ प्रद्युत जी, मैं आपसे एक बात ये जानना चाहूंगा कि आपकी, मेरी जानकारी, आप, आप, आप उनके कजिन भी हैं और आपके उनसे काफी बेहतर संबंध रहे हैं।
हम्म
अभी इन दिनों जो उनकी उपेक्षा की जा रही थी तो उन्होंने राहुल जी से मिलने का प्रयास किया, लेकिन राहुल जी ने उनको मिलने का समय नहीं दिया, क्या यह सत्य है?
हम्म नहीं, उन्होंने पांच महीने पहले समय मांगा था राहुल जी से। राहुल जी के ऑफिस ने उनको कोई they never got back to him, ये सही बात है।
हम्म।
और देखिए, you youth generation जो कांग्रेस में आए हैं, मैं भी आया था, हम RAHUL GANDHI के डायरेक्शन में आए थे। आज जब RAHUL GANDHI ही इंटरेस्टेड नहीं है डे टू डे कांग्रेस के डिसीजंस को लेने के लिए, क्योंकि उनका कहना है कि मैं अब अध्यक्ष नहीं हूं, ये सब आप कांग्रेस अध्यक्षा से SONIYA GANDHI जी से पूछे, तो एक एक अनाथ जैसा एक अनाथ होता है, हमें ऐसा लग रहा है। और ये सही बात है कि उनको मध्य प्रदेश में या फिर पूरे देश में जब से RAHUL GANDHI ने ये पद छोड़ा है, उनको ऐसा लग रहा था कि उनका आवाज अब कांग्रेस पार्टी में धीरे धीरे कोई नहीं सुन रहा है। उनको तो हमने कांग्रेस पार्टी ने हटा कर ही सौंप दिया है BJP को, ये सही बात है।
जी जी प्रद्युत जी, एक तरह से कहा जाए तो PRAMOD SWAMI जी हमारे साथ बैठे हैं। आ, कुछ आ, कुछ समय पहले तक ये कांग्रेस पार्टी में हुआ करते थे, आप भी, आपका भी ताल्लुक कांग्रेस पार्टी से रहा है, तो आप अंदरूनी मामलों को अच्छी तरह से जानते हैं। क्या क्या सिर्फ नेतृत्व से नाराजगी ही एक वजह हो सकती है, या फिर भविष्य को देखते हुए उन्होंने ये कदम उठाया है कि भविष्य में उन्हें एक अच्छी पार्टी का साथ मिलेगा, उन्हें सत्ता मिलेगी?
देखिए, भविष्य का तो सब सोचते हैं। अगर आप यूथ के ऊपर आप यूथ के ऊपर इन्वेस्ट करते हो क्योंकि उनका भविष्य देखकर ही इन्वेस्ट कर किया जाता है, तो भविष्य के बारे में सोचना कोई गलत बात नहीं।
लेकिन जहां तक कांग्रेस का जो कहना है, मैं भी कांग्रेस में रहा हूं, मेरे माँ रही है, मेरे पिताजी रहे हैं, और मुझे लग रहा है कि ये जो कांग्रेस पार्टी आज का है, ये वो कांग्रेस पार्टी नहीं है जिसमें मेरे माँ, मेरे पिताजी, जहां में मैं था। ये कांग्रेस पार्टी आज लड़ना छोड़ चुकी है और जहां से मैं आता हूं, मुझे लग रहा है कि कांग्रेस पार्टी आज के दिन ज्यादा लेफ्ट ऑफ सेंटर हो गई है। आज इस देश में कम्युनिस्ट नहीं है, कांग्रेस ने वो कम्युनिस्ट का स्पेस ले लिया है और वो कांग्रेस पार्टी जो देश के लिए बात करती थी, वो कांग्रेस पार्टी जो पूरे देश को एक संग लेकर चलती थी, आज कम्युनिस्ट की विचारधारा के आ, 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 रास्ते में चल रही है।
जी प्रद्युत जी, आखिरी सवाल आपसे करना चाहेंगे कि जिस नीतियों पर कांग्रेस अब तक चल रही थी, लगातार कांग्रेस एक तरह से सत्ता से बेदखल हो रही है या उनका समर्थन घट रहा है, क्या आपको लगता है कि कांग्रेस में इस समय दरकार है उन नीतियों पर फिर से मंथन करने की, नीतियों को बदलने की?
देखिए, मैं नहीं जानता हूं क्योंकि मैं अब कांग्रेस में रहा नहीं हूं, तो कांग्रेस को जो करना है वो करे। मुझे ये लगता है कि इस देश में एक विपक्ष की एक आ, आ, स्पेस होनी चाहिए और ये विपक्ष का जो स्पेस है, अगर कांग्रेस अपने आप को ठीक नहीं करता है तो जो राइट थिंकिंग इंडिविजुअल्स है, अभी स्वामी जी प्रमोद जी शायद कांग्रेस से BJP गए हैं, मुझे मैं उनको भी कहूंगा कि एक स्पेस अगर बन जाए जहां में हम कांग्रेस ना फिर BJP हो तो देश के लिए अच्छा होगा। अगर मोदी जी को भी आगे चलना है तो उनको उनके विरुद्ध में एक अच्छा कंस्ट्रक्टिव और पॉजिटिव विपक्ष होना चाहिए। कांग्रेस पार्टी आज के दिन विपक्ष का रोल नहीं कर रही है।
जी।
कांग्रेस पार्टी आज के दिन Twitter में फाइट कर रही है, रास्ते में फाइट नहीं कर रही है।
कांग्रेस पार्टी आज के दिन विपक्ष का रोल नहीं कर पाएगी। जी।
और कांग्रेस पार्टी आज के दिन कन्हैया कुमार के बारे ज्यादा बोलते हैं, ना कि जो कांग्रेस कार्यकर्ता है जिसने देश के लिए अपना जान दिया है, अपना लहू दिया है, उनके बारे कम बात करती है, ज्यादा करके लेफ्टिस्ट या फिर लेफ्ट ऑफ सेंटर की बात कर रही है। ये कांग्रेस पार्टी पुरानी वाली कांग्रेस पार्टी नहीं रही है, ये मैं आपको हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं।
आगे चलकर अगर विपक्ष की भूमिका किसी पार्टी को निभानी है तो क्या जो तीसरा फ्रंट होगा वो होगा या कांग्रेस पार्टी की तरह ही कोई और पार्टी आप देखना चाहते हैं?
आप तो आप तो जानते हैं कि जो इस देश का इतिहास समझता है, जो इस देश का इतिहास समझता है वो कभी हल्के से सत्ते में नहीं रह सकता है। अगर थर्ड फ्रंट का मतलब नहीं होता कि लेफ्ट बेस्ड थर्ड फ्रंट हो। आपने देखा है कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी आई, आपने साउथ में देखा है कि एक समय रामकृष्ण हेगड़े जी थे, एक तरफ एनटीआर रामाराव जी थे, डीएमके थी, एआईएडीएमके थे, ASSAM में ASSAM गण परिषद थे। तो मुझे लगता है कि अभी बंगाल में तृणमूल कांग्रेस, मुझे लगता है कि अपने क्षेत्र के लोग अगर अपने बारे ज्यादा बात करें और देश का ध्यान रखें तो एक वायबल ऑपोजिशन बन सकती है। कांग्रेस पार्टी आज के दिन सिर्फ एक दिल्ली की बात करती है, हिंदुस्तान के बारे बात नहीं करती। हिंदुस्तान लुटियंस दिल्ली से बाहर है।
जी।
हम भी एक क्षेत्र से आते हैं, हमारी भी एक पीड़ा है। NORTHEAST आज जल रहा है, लेकिन कांग्रेस पार्टी भी इसके लिए एक जिम्मेवार, कांग्रेस पार्टी भी इस कारण का एक जिम्मेवार है।
जी, कांग्रेस पार्टी को मंथन करना होगा।
और
जी प्रद्युत जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपके इस विचार के लिए।
करेंगे हर हार के बाद, हर हार के बाद मंथन का बात हम सुनते हैं, हर हार के बाद मंथन का बात सुनते हैं, लेकिन मंथन नहीं होता है क्योंकि कांग्रेस पार्टी में जो भी फ्रीली बात करे उनका आवाज दबाया जाता है आज के दिन।
जी जी, आखिर में, आखिर में आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही प्रद्युत जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
Pradyut Kishore Dev Burman ने एक महत्वपूर्ण बात कही है कि बार बार हर हार के बाद एक मंथन होता है कांग्रेस में, लेकिन उसका नतीजा कुछ नहीं निकलता है। आ, आपने पूरी बात सुनी RAMANJHA, आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी हाँ, जी हाँ। नहीं, मैं उनके कुछ बात, कुछ बातों से सहमत नहीं हूँ। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी लेफ्ट तक के विचारधाराओं को लेकर चल रही है, तो उन्हें सोचना चाहिए कि साउथ में अगर लेफ्ट पार्टी को किसी ने <clears throat> सत्ता से बेदखल किया था या और केरल में या फिर बंग-, पश्चिम बंगाल में, तो वो कांग्रेस पार्टी थी। तो कांग्रेस पार्टी ही उस समय जो आपके नक्सलवादियों के खिलाफ यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने लड़ाई लड़ी थी, बहुत सारे यूथ के लड़, जो कार्यकर्ता थे पश्चिम बंगाल के, उनकी जानें गई थी लेफ्ट के खिलाफ।
जी।
तो कांग्रेस पार्टी कभी लेफ्ट की जगह ले ही नहीं सकती। कांग्रेस पार्टी एक अपनी विचारधारा है, वो अपनी विचारधारा पर चलती है। हो सकता है समय अनुसार कुछ लोग, अ, प्रद्युत देव बर्मन भी कांग्रेस के ही अच्छे कार्यकर्ता थे उत्तर प्रदेश में, अ, उत्तर त्रिपुरा में, उनकी अपनी कुछ, अ, महत्वाकांक्षा थी या उनके कुछ अपने, अ, राजनीतिक असूल थे जो त्रिपुरा हर क्षेत्र को लेके एक राजनीतिक, अ, नीतियाँ होती है। लेकिन ये भी सच है कि कांग्रेस पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है, वह क्षेत्र के साथ साथ देश के हितों को भी देखती है।
जी।
अगर आप एक क्षेत्र के विकास की बात करने जाएंगे या सिर्फ एक क्षेत्र के लिए सोचने जाएंगे तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि दूसरे के क्षेत्र के लोगों के साथ उसका आपसी संघात होने लगता है या उन चीज़ों का आपसी टकराव होता है।
जी, प्रद्युत किशोर देव बर्मन ने एक महत्वपूर्ण सवाल उठाया।
हाँ,
उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी सिर्फ दिल्ली के बारे में सोचती है, इवन NORTHEAST के बारे में भी उन्होंने सोचना छोड़ दिया है, तो पूरे देश के बारे में आपको सोचना होगा तभी मजबूत विपक्ष।
नहीं, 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 ये गलत है। आज आप देख रहे हैं कि का का विरोध, का का विरोध अगर भले कांग्रेस पार्टी कर रही है, क्यों कर रही है?
जी
NORTHEAST के लोग भी का का विरोध कर रहे हैं, तो कांग्रेस पार्टी भी का का विरोध कर रही है। वो कांग्रेस पार्टी साफ तौर पे यह भी कई बार मांग कर चुकी है कि NORTHEAST को, NORTHEAST के जो कांग्रेस उन्होंने भी कहा है कि का से NORTHEAST को अलग रखा जाए। तो देखिए, नॉ-, कांग्रेस पार्टी NORTHEAST हो, चाहे गोवा हो या कर्नाटका हो या बिहार उत्तर प्रदेश हो, हर राज्यों को एक साथ लेके चलती है। ये भी सच है कि कांग्रेस पार्टी सत्तर साल से सत्ता में रही है, तो इसमें बहुत सारे लोग आए हैं, तो उसमें कुछ बिखराव भी देखते हैं।
कांग्रेस पार्टी सत्तर साल से सत्ता में रही है, उसका खामियाजा इतने दिनों तक कैसे रह सकता है अगर आपकी नीतियां गलत न हो?
हाँ। हम्म।
प्र, प्रमोद जी
नहीं, नीतियाँ गलत की बात नहीं है। देखिए, कई बार क्या होता है कि कई लोग जब सत्ता में आते हैं ना, तो कई कई लोगों लोगों की व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा हो जाती है, वो पार्टी के आइडियोलॉजी से अलग होकर अपने आइडियोलॉजी पर चलने लगते हैं, तब जाकर एक संघात होता है पार्टी के साथ। और ऐसा हर पार्टी में है, ऐसा हर पार्टी में है।
जी प्रमोद जी प्रमोद जी, अब सवाल उठता है कि जो विपक्ष के नेता हैं वो आपके पास आ रहे हैं और आप उनका अभिनंदन कर रहे हैं, लेकिन वही विपक्ष के नेता जब वो विपक्ष में थे या कांग्रेस पार्टी में थे तब आप उनका खुलकर विरोध कर रहे थे, एक एक जो उनकी गलत नीतियां हैं उसका आप विरोध करते थे। ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात करें तो वो कुछ दिन पहले आपके हिसाब से RAHUL GANDHI के ट्विटर हुआ करते थे, लेकिन आज वो आपकी पार्टी का हिस्सा है। इस पर भी पार्टी अगर बातें जो है साफ करे तो जनता को अच्छा लगेगा।
नहीं, अगर विपक्ष के ऐसे नेता जिनकी छवि अच्छी है और जो युवा हैं और जो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, और वो अगर ये समझते हैं कि आज देश को NARENDRA MODI जी के नेतृत्व की आवश्यकता है और ये सोच कर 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 के अगर वो भारतीय जनता पार्टी में आते हैं तो हमारी पार्टी वैसे नेताओं का हमारी पार्टी ने स्वागत किया है, पहले भी किया है, आगे भी करेगी। क्योंकि आ, मूल मूल जो जो चीज़ है वो ये है, राष्ट्र प्रथम है। तो देश के देश के हित के लिए, राष्ट्र के हित के लिए अगर भारतीय जनता पार्टी की नीति और आदर्शों में आदर्शों को मानते हुए कोई अगर अच्छी छवि वाले व्यक्ति अगर हमारे यहाँ आता है, पार्टी में अपना योगदान देना चाहता है, राष्ट्र के पुनर्निर्माण में अपना योगदान देना चाहता है, भारत के नवनिर्माण में अपना योगदान देना चाहता है, तो वैसे व्यक्तियों का हम स्वागत करते हैं। और आप देखिए, ये जो ज्योतिरादित्य ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है, नहीं मैं बता रहा हूँ,
जी, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया बड़े नेता हैं, वो आप आप उनको कोई पद देंगे तो बड़ा पद देंगे।
नहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया, मैं मैं
आपकी पार्टी कहती है कि कैडर लेवल की भर्ती करती है और वहां से आप अनुशासन उनमें लाते हैं।
नहीं, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के बारे में जब मैं बात करूंगा तो मुझे मुझे ऐसा लगता है, हर आदमी अपने तरीके से इसका विश्लेषण करेगा इस ज्वाइनिंग का, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये उनकी घर वापसी है, क्योंकि विजय राजे सिंधिया जी जो थी वो राजमाता, उनका जनसंघ के समय से ही बहुत बड़ा योगदान है इस पार्टी में।
जी
और 1971 में पहली बार माधवराव सिंधिया भी जनसंघ के टिकट से ही विजयी हुए थे।
जी।
तो आज वापस जो ये आए हैं, राजमाता ने, राजमाता विजयराजे सिंधिया का जो जनसंघ के और भारतीय जनता पार्टी में जो उनका जो योगदान है, उस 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 योगदान को देखते हुए और आज ये वापस अगर हमारी नीतियों में, हमारे आदर्शों में विश्वास करते हुए उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की है, तो मैं इनको इनकी घर वापसी ही कहूँगा।
पार्टी स्तर पर तो घर वापसी अच्छा लगता है प्रमोद जी, लेकिन जो जनता है उसको ये समझ में नहीं आएगा कि एक तरफ तो आप आइडियोलॉजी लेकर चलते हैं, आपकी पार्टी का अलग आइडियोलॉजी है, भा, भाजपा की अलग आइडियोलॉजी है, लेकिन जब आप कहते हैं जब एक दूसरे से मिलते हैं तो घर वापसी हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, देखिए, आप ये सिर्फ घर वापसी की बात मैं नहीं कह रहा हूँ।
जी।
जब आज आर्टिकल 370 हटाया हटाया गया तो ज्योतिरादित्य सिंह जी ने उसका समर्थन किया, तो उससे उनकी विचारधारा पता चलती है। कहा जब लाया गया तो उन्होंने उसका समर्थन किया।
जी।
तो वो जब हमारी आइडियोलॉजी का कांग्रेस में रहते हुए भी जब उन्होंने समर्थन किया है और आज जब उनको लगा कि कांग्रेस में रहते हुए वो मध्य प्रदेश की जनता का और राष्ट्रीय स्तर पर जो उनको जो राजनीति में जो योगदान देना चाहिए, जो क्योंकि राजनीति उन्होंने आज भी ज्वाइन करते हुए स्पष्ट रूप से कहा है कि राजनीति उनके लिए सेवा का माध्यम है और मैं आज कांग्रेस के कांग्रेस पार्टी के द्वारा जनता की सेवा मैं नहीं कर पा रहा हूँ। और उन्होंने कई बार जैसे अभी इसके पहले प्रद्युत किशोर बर्मन साहब ने भी कहा कि उन्होंने नेतृत्व से मिलने की चेष्टा की, ऐसा नहीं उन्होंने नेतृत्व से मिलने, मिलने की चेष्टा नहीं, नहीं की, लेकिन नेतृत्व जब उनकी बात सुनने को तैयार ही नहीं है तो फिर वो क्या करते, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था और उन्होंने जो जो रास्ता चुना है वो मेरे ख्याल से सही है।
जी। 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 आखिरी टिप्पणी आखिरी टिप्पणी RAMANJHA जी से लेंगे। रमन जी, अब आप किस तरह से पार्टी को खड़ा करेंगे? आपकी पार्टी पर बहुत सारे सवाल हैं,
देखिए, पार्टी तो खड़ी है, पार्टी को खड़ा करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। दूसरा बात है, पार्टी अपने आप में खड़ी है और लोग आते जाते हैं, ये एक अलग बात है। लेकिन अभी स्वामी जी के बातों से एक बात निकल के सामने आया है कि ये सिंधिया परिवार हमेशा स्वार्थ की राजनीति करती आई है। पहले इनके पिताजी भी जनसंघ से चुनाव लड़के आए, अब जनसंघ सत्ता में नहीं थी तो वो कांग्रेस में आ गए, बहुत दिनों तक कांग्रेस में रहे, तिरानवे में उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया तो वो वापस उन्होंने नई पार्टी बना ली, फिर उनकी नई पार्टी नहीं चली, सत्ता से दूर हुए तो वापस फिर वो कांग्रेस में आ गए। अब उनके लड़के भी 18 साल से कांग्रेस में थे, 2002 से सांसद थे, आ, हार गए। दो हज़ार नहीं, दो हज़ार नहीं, नहीं, दो हज़ार उन्नीस में हार गए, 2019 में नहीं, मैं मेरी पार्टी में नहीं, ये बात जरूर है।
लेकिन इस वक्त आपको मानना ही पड़ेगा रमन जी कि आपकी पार्टी कमजोर हो रही है, एक मंथन की जरूरत है। आपकी पार्टी में मंथन की जरूरत है कि नहीं रमन जी?
देखिए, ये पार्ट, यह बात सही है कि पार्टी नेतृत्व को भी यह विचार करना पड़ेगा कि ऐसे लोग जिनकी मंशा अगर कहीं ना कहीं से गलत हो तो वो पार्टी से जाएं, लेकिन जो अच्छे लोग हैं, जो पार्टी के लिए अच्छे कार्यकर्ता हैं, जो पार्टी में काम करते हैं, वो अगर कहीं भी व्यथित हैं और तो वो अपनी बात कहाँ कहेंगे।
रमन जी, आपकी पार्टी में मंथन की जरूरत है कि नहीं?
तो हाईकमांड हो या पार्टी के जो नीति निर्देशक हैं, उन्हें इस बात नहीं, मैं क्या कर रहा हूँ, हाईकमांड नहीं सुन नहीं रहा, आप कैसे कर सकते हैं?
हाईकमान तो सुन ही नहीं रहा है।
ऐसी बात नहीं है कि नहीं सुन रहा है,
तो ये, ये सिर्फ आरोप ही तो नहीं है, आपके एक एक बड़े नेता निकल जा रहे हैं आपकी पार्टी से।
नहीं, नहीं कि <coughs> अब जो नेता निकल जा रहे हैं वो निकलने के बाद आरोप लगा रहे हैं कि पार्टी हाईकमांड नहीं सुन रही है, नहीं, जब तक पार्टी में है तो इस तरह की कोई बात नहीं करते हैं।
जी।
तो ऐसे लोग, हाँ, पार्टी के दिशा निर्देशकों को यह सोचना होगा कि पार्टी के कार्यकर्ता पार्टी से जुड़े रहें और ग्रास रूट तक, जो नीचे के लेवल तक सभी कार्यकर्ता अपनी सीधी बात पहुंचा सके, ताकि उनमें जोश हो, संवाद सीधा हो, तो पार्टी और बेहतर कर सकती है।
जी। कांग्रेस पार्टी को भी लगता है कि उनके कार्यकर्ता जमीन से जुड़े रहें, पार्टी का काम करते रहें, और जिस तरह से ज्योतिरादित्य सिंधिया निकले हैं आरोप लगाकर, वैसा ना हो, ये इस तरह की पार्टी चाहते हैं।
मैं।
लेकिन आत्म आत्ममंथन पर <coughs> इन्होंने सीधा सीधा जवाब नहीं दिया। आज इस कार्यक्रम में इतना ही चर्चा कर पाए। हमारी चर्चा में शामिल होने के लिए प्रद्युत किशोर देव बर्मन का खास धन्यवाद और हमारे पैनलिस्ट PRAMOD SWAMI और RAMANJHA, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।